शेप में आने के बाद यदि आप अपनी डाइट और वर्कआउट रूटीन छोड़ देते हैं तो आप दोबारा मोटे हो सकते हैं। वज़न घटाना बेशक एक मुश्किल काम है, इसके लिए लोग एक्सरसाइज के साथ कई तरह के तरीके आजमाते हैं, लेकिन परफेक्ट शेप में आने के बाद वज़न को मेंटेन रखना और भी मुश्किल है। ज़्यादातर लोग वज़न घटाने के बाद फिर से मोटे हो जाते हैं। दरअसल मोटापा घटाने के लिए लोग पसीना तो खूब बहाते हैं, लेकिन कई आम गलतियाँ कर बैठते हैं जिसके कारण एक बार वज़न घटने के बाद वे फिर से मोटे हो जाते हैं। आइए जानते हैं लोग कौन सी आम गलतियाँ करते हैं। पहले जितनी ही डाइट लेना। एक बार वज़न घटाने के बाद अगर आप पहले जितने ही भोजन करते हैं तो बेशक आपका वज़न दोबारा बढ़ सकता है। दरअसल आपको पहले जितनी कैलोरी की ज़रूरत नहीं है, आपका वज़न मेंटेन हो चुका होता है। डाइट या वर्कआउट छोड़ देना। शेप में आने के बाद यदि आप अपने डाइट और वर्कआउट रूटीन छोड़ देते हैं तो दोबारा आप मोटे हो सकते हो। वज़न मेंटेन रखने के लिए डाइट और वर्कआउट रूटीन ज़रूर फॉलो करें, अपनी लाइफस्टाइल में थोड़ा बदलाव करें। डिब्बा बंद फूड खाना। वज़न घटाते समय आमतौर पर अधिकांश लोग डिब्बा बंद और जंक फूड से परहेज करते हैं, लेकिन वज़न घटने के बाद इन्हें फिर से खाना शुरू कर देते हैं। इससे आप बेशक दोबारा मोटे हो सकते हैं। कार्बोहाइड्रेट का सेवन। मोटापा घटने के बाद दोबारा कार्बोहाइड्रेट का सेवन करने से आपका वज़न बढ़ सकता है। वज़न घटाने के दौरान कार्बोहाइड्रेट से परहेज करने पर हमारी बॉडी जमा कार्बोहाइड्रेट का उपयोग करती है। दोबारा अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट लेने पर बॉडी फैट बढ़ने लगता है। नींद ना लेना। भरपूर नींद ना लेने के कारण वज़न तेज़ी से बढ़ता है, इसलिए वज़न को मेंटेन रखने के लिए अच्छी नींद बेहद ज़रूरी है। अनिद्रा के कारण तनाव और कॉर्टिसोल का स्तर बढ़ता है, इससे मोटापा भी बढ़ता है। वर्कआउट से फ़र्क ना पड़ना। वज़न घटने के बाद भी लंबे समय तक एक ही वर्कआउट करने से मोटापा फिर से बढ़ सकता है। दरअसल नई एक्सरसाइज ट्राई करना अपनी बॉडी को चैलेंज करने का एक तरीका है। हर रोज़ एक ही वर्कआउट नहीं करना चाहिए। कैलोरी काउंट ना करना। यदि आप ये काउंट नहीं करते कि दिन भर में आप कितनी कैलोरी का सेवन करते हैं तो आपका वज़न फिर से बढ़ सकता है। वज़न घटने के बाद लोग कुछ भी और कितना भी खाने के आदी हो जाते हैं। इससे वे दिन भर में अधिक से अधिक कैलोरी लेते हैं और वज़न दोबारा बढ़ जाता है। सो गाइस, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं और मैं आपसे सिर्फ दो चीज़ें चाहता हूँ, एक लाइक और एक सब्सक्राइब।